हाय फ्रेंड्स, आपका New Knowledge Top के चैनल में स्वागत है। आप कैसे हैं बताएँ और मैं ठीक हूँ। देखें, आज मैं आपके लिए ये नेक पे डिज़ाइन और airline टाइप का ये बीच में से कट होता है, वो मैं ड्रेस आपको बनाना, ये सिलना बताऊंगी। मेरे New Knowledge Top के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी दबाकर ज़रूर नोटिफिकेशन लें। और मेरी video ज़रा सा भी अच्छी लगे तो ज़रूर आप लाइक करें और प्लीज़ मेरा सपोर्ट करें। देखें, मैं ये गला कट की हूँ, गला की पट्टी है ये, इसे मैं बीच में सिलाई कर लूँगी। जॉइंट करना है इसमें, जॉइंट करने के बाद साइड थोड़ा सा इधर से ये ऊपर में दाब भी इसे चला लें तो फिनिशिंग आ जाती है। आप जब भी कोई कपड़ा जॉइंट करें तो उसमें दाब ज़रूर चलाएं। और इसे भी मैं सिल लूँगी और उसके बाद फिर ऊपर से दाब चला लूँगी। और प्लीज़ मेरे, मेरी थोड़ी सी video अच्छी लगे तो ज़रूर मेरे video को लाइक करें, मेरे video शेयर करें अपने फ्रेंड लोग के पास, अपने दोस्त के पास, जिसे भी ज़रूर मेरी video को शेयर करें और मेरे video पे कमेंट करें, लाइक करें, मेरे video को वॉच करें। देखिए मैं ये सिल ली, उसके बाद ये साइड्स में मोड़ लूँगी और उसके बाद ये देखिए मैं आपको नेक पे डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। पहले ये जो तीरा है कटा हुआ है, नेक हम काट लिए, साइड से शोल्डर कट कर लिए हैं। आप चाहें तो ऑल ओवर कपड़े पर भी बना सकती हैं, कट सक, कट कट सक, कर सकती हैं, सॉरी। तो ये तीरा पे हम बीच में पहले दाग लगा लिए, हाफ कर लिए बीच पोर्शन, और इसे भी मैं जितना गला कट किए हैं और फिर इसे कट हम दे लेंगे। जितना हम गला का ढाई इंचेस पौने तीन इंचेस कट किए हैं, ये देखें। और फिर जितना तीरा में से मेरे आ रहा साढ़े चार इंच तीरा था तो सवा दो इंचेस, तो प्लस करके दोनों को उसके बाद इसे हम दाग लगा लिए और कट कर लिए। आप कपड़ा देखेंगे तो समझ में आएगा। अच्छे से देखें आप video को, पहले अच्छे से देख ले, वॉच कर ले और उसके बाद आप स्टार्ट करें बनाना। ये देखें, ये मैं प्रेस करके ले आई, जहाँ जहाँ मैं कट की थी प्रेस करके ले आई। ये हाइट में मैं दस इंचेस ले रही हूँ, आप चाहे तो कम भी कर सकती हैं और एक दो इंच ज़्यादा भी ले सकती हैं। देखिए हम दस इंचेस लिए हैं और इधर से थोड़ा सा हमें तिरछा करना है तो एक इंचेस हम घसका करके दाग लगा लिए हैं। और देखिए इधर से भी हम दस इंचेस लेंगे हाइट में और उसके बाद एक इंचेस इधर अंदर कर लेंगे गले की तरफ़, अंदर कपड़े की तरफ़, जिधर साइड सिलाता है उधर नहीं। और उसके बाद इसे हम हल्का सा गुलाई टाइप का देंगे, हल्का गुलाई करेंगे। आप चाहे तो इस टाइप से स्क्वायर भी पूरा लगा सकती हैं। देखिए इस टाइप से रखें और इस टाइप से हल्का टर्न करें, नीडल गड़ा कर फिर उसके बाद इस टाइप से ऊपर कर लें। हम हल्का सा इसे गोल करते हुए लगाए हैं। ये देखें, हल्का सा ये गोल करते हुए आप इस टाइप से लगाएँगे तो बहुत खूबसूरत लगेगा देखने में। आप चाहे तो गोल भी सेम कर सकती हैं या इस टाइप से कौन है। ये दो, तीन, अब जितना चाहें लगा लें। मैं आपको लगा करके दिखाऊंगी। देखिए ये फ़र्स्ट मैं लगा रही हूँ। ये मैं हल्का वीडियो को फास्ट कर दी हूँ। आप चाहें तो इसे ये पैजामा जिस कलर का हम कपड़ा लिए रहते हैं उस पैजामे के कपड़े से ही बना सकती हैं, या तो फिर ये जिगजैग हम लैस लेकर के बनाए हैं। तो आप ये लैस से बना लें या तो फिर आप पैजामे के कपड़े से ही बना लें, बहुत खूबसूरत बन करके तैयार होगा। ये एक ही देंगे तो इसमें हल्का सा लगेगा कि डिज़ाइन दिया हुआ, कट करके बना हुआ है। हम इसमें दो लगाए हैं। मैं दूसरे भी आपको लगाकर दिखाएंगे। ये देखिए इस टाइप से हम अंदर लगाए हैं। इसमें आप चाहे तो बाहर बढ़ा सकती हैं, फिर एक और बाहर भी बढ़ा सकती हैं। बीच सेंटर में पहले लगाए थे, फिर उसके बाद एक अंदर में बढ़ाएं। चाहे तो इधर बाहर में भी एक बढ़ा सकती है, पर दो ही में मेरे हेवी लग रहा था क्योंकि कपड़ा में तो खुद ही ये फ्लावर बना हुआ है। प्लेन कपड़ा रहता तो ज़्यादा भी लगा सकते थे और खूबसूरत भी लगता। तो इस टाइप से लगा लें और बीच में जहाँ पे फ्लावर आपको दिख रहा है वहाँ पे आप बटन दे लें। मैं आपको दिखाई नहीं हूँ, वीडियो में बताई नहीं हूँ, मगर बटन भी लगा लेंगे तो बहुत खूबसूरत लगेगा बना करके। इसके बाद मैं इसमें गला पट्टी लगाऊंगी। देखिए गला पट्टी मैं उस वक्त तैयार करके रखी थी। आप इस टाइप से गला पट्टी बनाएंगे तो बहुत अच्छा बनेगा और चाहे तो आप पेस्टिंग से ही बना सकती हैं, मगर इस टाइप से आप बनाएंगे तो बहुत दम फिनिशिंग में बहुत अच्छा बनता है। सिर्फ आहिस्ते आहिस्ते आपको सिलना है, खींचना नहीं है किसी भी कपड़ा को। न गले की पट्टी सिलने वक्त खींचना है और न ही उसे साइड का मोड़ने वक्त खींचना है, एकदम आहिस्ता आहिस्ता खींचना चलाना है मशीन, तो आपका बिना इसका पेस्टिंग का अच्छा गला बन करके तैयार होगा। देखिए मैं गला बना ली, उसको मैं कट कर दी थी वीडियो। फिर उसके बाद ये तीरा जो आइंट कर ली, ये एक तरफ़ का मैं ये शोल्डर जॉइंट की तीरा और फिर इसे भी देखें किस टाइप से हम आपको दिखा रहे हैं। हल्का सा नीचे में वो कपड़ा रखें, पहले पीछे का गला को कंप्लीट कर लें, चाहे आप पक्का कर लें धागा या तो फिर कच्चा करें और उसे दूसरा रखते हुए आप उसे पलट करके आगे के पट्टी को आप इसे सिल लें, उसके बाद सीधा कर लें। मैं कई वीडियो में ये प्रॉपर तरीके से वीडियो बनाई हूँ, इसमें मैं आपको दिखाई नहीं हूँ, सिर्फ वॉइस दे रही हूँ। इस टाइप से आप बनाएँगे तो गला जब आप कपड़ा को पट्टी को पलटेंगे तो साइड की सिलाई जो होती है वो गले के पास से दिखेगी भी नहीं। ये देखें इस टाइप से आपको अच्छा दिखाई देता होगा, दूर है थोड़ा पर फिर भी। और इधर मैं इसमें अब आगे के गले पे ये कच्चा कर लूँगी, पीछे पूरा पक्का कर ली हूँ, ये कच्चा कर ली, तैयार हो गया। देखें कितना खूबसूरत बन करके तैयार हुआ गला। आप इसमें ज़्यादा भी दे सकती हैं, मैंने दो ही लाइनिंग दी हूँ। अब प्लेन पे आप बनाएंगे तो बहुत खूबसूरत बन करके तैयार होगा, अच्छा लगेगा ये। अब मैं इसे फिटिंग फिटिंग दे दूँगी। फिटिंग दे करके मैं फिर नीचे का इसमें ज्वाइन करूँगी। ये बॉडी है, नीचे का airline टाइप का ही कटा हुआ है ये, हल्का सा, जैसे नीचे ऊपर में कमर का इतना लिए हैं और फिर नीचे जितना मेरे घेर लेना है उतना लेकर के तिरछा लाइन लगा कर मैं कट कर ली हूँ। इसके कटिंग की video अपलोड है मेरे चैनल पर, आप देख सकती हैं। बहुत ही इजी तरीके से मैं बताई हूँ। और ये वीडियो जो बीच में हम ज्वाइन किए, ये मेरी क्लिप ख़राब हो गई है, या तो फिर मैं रिकॉर्ड ही नहीं की, या मेरी जैसे रिकॉर्ड नहीं हुई। जब हम एडिट किए तब हम देखें कि नहीं है ये वीडियो, सॉरी छूट गया है इसमें। मैं दूसरे में ज़रूर दिखाऊंगी। और एक दो वीडियो मैं अपलोड की हूँ, उसमें प्रॉपर तरीके से ज्वाइन करना आपको दिखाई हूँ। पहले बॉडी का बॉडी का पार्ट जो कपड़ा होता है उसे रख ले, और उसके बाद जो नीचे हम लगा रहे हैं बॉटम नीचे का जो सिला हुआ है वो उसे रख करके स्टिच कर ले दोनों को, और फिर उसके बाद साइड फिर ऊपर से फिटिंग दे दे, चाहे तो बगल के पास से या तो फिर आप जहाँ पर से देना चाहती हैं, जैसे कमर के पास से छोड़ कर रखे हैं तो वहाँ पर से पूरा नीचे तक देखिए जहाँ पर से हम दे रहे हैं, मैं उसी टाइप से दी हूँ। पहले ऊपर बॉडी का फिटिंग दे ली हूँ, उसके बाद यह नीचे का ज्वाइंट की, उसके बाद मैं कमर के पास से फिर कमर से दो इंच ऊपर मैं फिटिंग दे ली। आइए ये देखें मेरा रेडी हो गया। डबल सिलाई ज़रूर कर लें। ये सीधा देखें, ये बीच में जो ज्वाइंट है, ये बीच ज्वाइंट के पास ही इसे कपड़ा हम दूसरा ज्वाइंट किए हैं। यह लाइम टाइप का कटा हुआ रहता है। ये कटिंग की video मेरे अपलोड चैनल पे बहुत ही इजी तरीके से मैं बताई हूँ। बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में ये बनने के बाद।
देखें पूरा, और हम स्लीव नहीं लगाए हैं। आप मैं बस मेरा गला का डिज़ाइन दिखाना था और फिर ये ये बॉडी के पास का इस टाइप की, ये इस टाइप की आप frock बनाएँ, बहुत खूबसूरत बन करके तैयार होंगी। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी video को वॉच करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के पास, बहन के पास। ज़रूर जो सिलाई करती हूँ, जो स्टिच करती हूँ कपड़ा, उन्हें ज़रूर मेरी video शेयर करें और बताएँ।